नमस्कार दोस्तों, Electrical Question Adda में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो हम देखने वाले हैं MP Sub Engineer जो कि व्यापम जिसे हम जानते हैं, उसमें आ, हमारे Electrical साइड से कौन से सब्जेक्ट रहने वाले हैं और उनका वेटेज क्या रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। तैयारी के साथ साथ सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि स्वयं का मूल्यांकन। जैसे कि आप पेपर देते हैं और उसी तरह का एनवायरनमेंट, उसी तरह के पेपर का लेवल और उसको अपने आप को जज करने के लिए यदि आपको टेस्ट आपने यदि नहीं दिया है तो आपसे वो आपको उसका लेवल मालूम नहीं चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवल तक हो चुकी है। तो Parikha app ने अभी एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की है जो कि sub engineer civil mechanical electrical के लिए है, जिसमें 20 फुल लेंथ टेस्ट आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे और ये टेस्ट सीरीज जल्दी स्टार्ट हो गई है। और जैसा आप आपको मालूम है कि स्टार्टिंग में ही यदि आप टेस्ट सीरीज लगा लेते हैं और उसी के साथ साथ अपनी प्रिपरेशन को जारी रखते हैं तो उसका फ़ायदा आपको जब आप रियल टाइम में एग्जाम में बैठेंगे तब आपको उसका देखने को मिलता है। इस टेस्ट सीरीज़ की प्राइस जो रखी गई है ट्रिपल नाइन रखी गई है। यदि आप हमारा Electrical Question Adda या EQA50 use code use करते हैं तो आपको यहाँ पर 50% ऑफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमाउंट होता है, आपको यहाँ पर ऑफ प्रोवाइड किया जाएगा और ये आपको फोर डबल नाइन में ही आपको ये टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। तो जल्दी देरी ना करें, आप इस टेस्ट सीरीज को भी लगा सकते हैं जिससे कि आप अपनी तैयारी को जज कर पाएँ और आपके पेपर का लेवल भी आप वहाँ से समझ सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि इतनी सारी वैकेंसीज एमपी व्यापम के इतिहास में फर्स्ट टाइम है कि जो इतनी सारी वैकेंसीज यहाँ पर आई हुई हैं, चाहे वो सिविल की हो, मैकेनिकल की हो या चाहे Electrical की हो, बहुत सारी वैकेंसीज जो हैं यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। एक जो पहली बार यहाँ चीज़ देखने को मिल रही है, पहले जो हमारी एमपीबी जो हुआ करती थी या मध्य प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, इसके अंतर्गत जो तीन कंपनियाँ थीं, पूर्व क्षेत्र, मध्य क्षेत्र और पश्चिम क्षेत्र, इन तीनों कंपनियों के अंतर्गत बहुत सारी वैकेंसीज जो आती थी वो एमपी ऑनलाइन के थ्रू आती थी। वो सारी की सारी वैकेंसीज इस बार उन्होंने व्यापम के थ्रू ही उनको निकाला है Sub Engineer के एग्जाम में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि नंबर ऑफ वैकेंसीज जो Electrical साइड के लिए हैं वो काफ़ी ज़्यादा रहने वाली हैं। 739 ये फर्स्ट टाइम है जब इतनी सारी वैकेंसीज Electrical के लिए देखने को मिल रही हैं, और वो भी सिंगल Electrical के लिए। पहले क्या होता था, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में जो वैकेंसीज आती थी, जैसे इस बार भी है कि मैकेनिकल और Electrical मिलाकर 285 जो वैकेंसी देखने को मिल रही हैं, इसमें Electrical और मैकेनिकल साइड से दोनों लोग अप्लाई कर पाते थे। और यहाँ आप देख रहे हैं ये 739 जो वैकेंसीज आपको यहाँ पर मिल रही हैं वो केवल और केवल Electrical के लिए हैं। इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स में आपको प्रेफरेंस देना है मैं आपके सभी डिपार्टमेंट्स के बारे में आगे बताने वाला हूँ और किस-किस डिपार्टमेंट में आपको क्या-क्या प्रॉफिट देखने को मिलेगा और क्या-क्या चीज़ें उसमें एडवांटेज मिलेंगी, कौन सी कंपनी में आपको प्रेफरेंस देना है, ये सब चीज़ें मैं यहाँ पर आपको बाद में क्लियर करूँगा। तो सबसे इस चैनल पर आप यदि नए हैं तो जुड़ जाइए। इस पर मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर काफ़ी ज़्यादा डिस्कस किए हुए हैं, जो कि खासकर एमपीईबी से रिलेटेड हैं या व्यापम से रिलेटेड हैं। व्यापम के पेपर की लिंक मैं इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप उन पेपर्स को देख सकते हैं, उनका पैटर्न्स देख देख सकते हैं और उनके क्वेश्चन का लेवल क्या रहने वाला है वो सब चीज़ें भी आप वहां से देख सकते हैं। सिविल के लिए यहाँ वैकेंसीज जो हैं 2106 हैं और मैकेनिकल के लिए 189, कुछ ईसी के लिए भी वैकेंसीज यहाँ पर 50 53 के अप्रॉक्स इस नोटिफिकेशन में दी हुई हैं। यहाँ आप देख रहे होंगे कि 739 तो वैकेंसीज जो हैं, इसमें सबसे ज़्यादा जो आपको वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही हैं वो मैं जैसा आपको बता रहा था कि यहाँ पर एमपीईबी की वैकेंसीज हैं, जिसमें जो पश्चिम क्षेत्र आपकी वेस्ट रीजन, ईस्ट रीजन और ऐसे सेंटर रीजन में डिवाइडेड रहता है, तो इनके हिसाब से यहाँ पर वैकेंसीज यहाँ पर डिवाइड की हुई हैं उन्होंने। और जो सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही हैं वो आपकी पश्चिम क्षेत्र में है, सॉरी मध्य क्षेत्र में है। मध्य क्षेत्र में यहाँ आप देखेंगे कि आपकी जो वैकेंसीज हैं वो 137 के अप्रॉक्स हैं, यानी मध्य क्षेत्र यानी सेंटर के लिए 137 प्लस 59 जो है वहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट में थे उनके लिए 59 सीटें यहाँ पर रिजर्व हैं, कुछ एम्प्लॉय जो रहते हैं। और वेस्ट रीजन में या हम पूर्व क्षेत्र जिसे हम बोलते हैं 94 और यहाँ पर 40 वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय के लिए रखी हुई है, 94 आपके लिए है और 137 यहाँ पर सेंटर में है। और ईस्ट रीजन में आपके सॉरी ये यहाँ पर ईस्ट का है और वेस्ट जो है यहाँ पर इसमें 135 प्लस 59 है। अब यहाँ आप देख रहे होंगे कि पश्चिम, पूर्व और मध्य क्षेत्र में कौन से ऐसे रीजन आते हैं, तो जैसे आपने पता होगा कि आपको मध्य क्षेत्र के अंतर्गत 16 जिलों को डिवाइड करके रखा है। मध्य क्षेत्र जिसे हम मध्य क्षेत्र जिसके हम बारे में बात कर रहे हैं, इसमें आपका एक दो रीजन आते हैं। एक तो आता है भोपाल रीजन, दूसरा आता है आपका ग्वालियर रीजन। जब आप फॉर्म फिल कर रहे हो, खास करके जो मध्य प्रदेश के हैं, मध्य प्रदेश के लोगों को इसमें जब फॉर्म फिल कर रहे हैं तो कम से कम अपने क्षेत्र की ही कंपनी में प्रेफरेंस दें, जिससे कि आपको आने वाली जब आपकी पोस्टिंग हो तो आपके गृह जिले के अंदर आपकी पोस्टिंग मिल पाए और भी इसके एडवांटेज आपको देखने को मिलेंगे। जैसे मध्य क्षेत्र है, इसमें भोपाल रीजन, ग्वालियर रीजन आता है। पूर्व क्षेत्र जो आपको जिसे हम बोलते हैं, पूर्व क्षेत्र के अंतर्गत आप देखेंगे तो इसमें सागर जो है, सागर, जबलपुर और ये आपका छिंदवाड़ा वाला पोर्शन जो है, सिवनी, छिंदवाड़ा है ना, और मंडला, ये सब रीजन जो पूर्व क्षेत्र है, सागर हो गया है ना, आपका टीकमगढ़ हो गया, ऐसे भी बहुत सारे क्षेत्र जो हैं यहाँ पर, ये सीधी, सिंगरौली, रीवा, सतना, ये सब पूर्व क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले हैं। मध्य क्षेत्र में आपका भोपाल और ग्वालियर रीजन आता है। ग्वालियर में आपकी शिवपुर, शिवपुरी है ना, दतिया, भिंड, मुरैना, ये रीजन थोड़ा सा डेंजर होता है। यदि जो आउटसाइड वाले होंगे उनके लिए मैं यही सजेस्ट करूंगा कि थोड़ा सा ग्वालियर रीजन में प्रेफरेंस आप कम दें। भोपाल रीजन यहाँ पर आपके लिए ज़्यादा सेफ होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में आज के समय में काम करना इतना आसान नहीं है। वो सब चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में भी बताऊंगा कि क्या क्या परेशानियां जो हैं इस क्षेत्र में आने वाली हैं और क्या क्या इसके एडवांटेज भी आपको देखने को मिलेंगे यदि आप इन कंपनियों में सेलेक्टेड होते हैं। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के अपने फ़ायदे हैं और इसके काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हैं। अधिकांश लोगों को ये लगता है कि बिजली विभाग में हमें केवल प्रॉफिट की वजह से ही इसको ज्वाइन करना चाहिए, लेकिन दोस्तों इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। आपकी फैमिली के लिए यदि आपको टाइम देना चाहते हैं, आप पूरा लाइफ यदि आपको रिलैक्स होकर जॉब करना है तो इसके लिए अलग आप इसमें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में अप्लाई ना करें, क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़ा सा मेंटली प्रेशर आपको झेलना पड़ेगा। टारगेट बेस अब दोस्तों ये जॉब हो चुकी है। जैसा आपको पता होगा कि एमपीबी में आप बहुत सारा टारगेट आपको टाउन के लिए, आपके यदि आप जेई हैं डिस्ट्रीब्यूशन में तो आपको टाउन में एक टारगेट दिया जाएगा, उसके बेस पर आपको वहाँ पर जॉब करनी पड़ेगी। तो कुछ फ़ायदे भी हैं, जैसे कि आपको स्टाफ मिलेगा, इंडिपेंडेंट आप चार्ज में भी रह सकते हैं, तो आपको बॉस जैसा फील होगा। तो बहुत सारे उसके फ़ायदे अलग रहेंगे। वो सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, क्या एडवांटेज रहेंगे और क्या वहाँ पर घाटा आपको देखने को मिलेगा। तो ये तो थी कुछ वैकेंसीज। अब हम इसके पैटर्न के बारे में भी बात करने वाले हैं और कौन-कौन से डिपार्टमेंट आपको सही है उसके बारे में बात करने वाले हैं। टोटल आपकी चौंतीस सौ पैंतीस वैकेंसी Electrical के लिए 739। इन 739 में से अधिकांश वैकेंसी तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की होगी, उसके बाद नगर पालिका और भी बहुत सारे जो आपके विभाग हैं उनमें इन वैकेंसीज को दिया हुआ है। इसमें एक मध्य क्षेत्र पूर्व क्षेत्र के अलावा भी एक और कंपनी है ट्रांसमिशन। इसमें यदि आप सुकून की जॉब चाहते हैं, पूरा लाइफ आपको ज़्यादा लोड ना पड़े और एडवांटेज भी मिलते रहें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की यदि आप हैं, और आप यदि किसी अलग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं तो आपको वो पूरी लाइफ फील नहीं होगा कि आपने पावर सिस्टम, मशीन, इलेक्ट्रॉनिक्स ये सब पढ़ा हुआ है, लेकिन काम आप कर रहे हैं कुछ ऐसा जो आपकी फील्ड से रिलेटेड नहीं है, तो उसमें आपको मज़ा नहीं आएगा उतना। तो आप ट्रांसमिशन जैसे है, यहाँ पर आप ट्रांसमिशन में यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आप इजीली आप ट्रांसमिशन का जो क्षेत्र है उसमें ही काम करेंगे और आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट भी आएगा काम करने के दौरान, और इसमें आपको लोड भी उतना नहीं रहेगा। क्योंकि ये हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन वाला क्षेत्र जो मैं यहाँ डिस्कस कर रहा था कि यहाँ पर आप टेक्निकल काम तो आपको कम देखने को मिलेगा, पर आपकी जो कंज्यूमर से रिलेटेड प्रॉब्लम है उनसे ज़्यादा डील करना पड़ेगा। जैसे बहुत सारे क्षेत्र तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, राजगढ़ और ग्वालियर क्षेत्र की यहाँ पर ऐसा है कि यहाँ पर आपको थोड़ा सा कठिनाई यहाँ पर फील होगी यदि आप जेई की पोस्ट में यहाँ पर ज्वाइन करते हैं तो। चलिए और नेक्स्ट पार्ट में अब इसको हम देखते हैं कि यहाँ पर कितनी वैकेंसीज इसमें हैं।
जैसा आपको पता है कि इसके जो पेपर का पैटर्न होता है उसमें हमारा जो क्वेश्चन पेपर होता है वो टू पार्ट में डिवाइडेड होता है। टेक्निकल जो है हमारा हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे और नॉन टेक के लिए भी हंड्रेड क्वेश्चन रहने वाले। इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट रहेंगे और इसमें भी आपके बहुत सारे जो जितने आपने Electrical में सब्जेक्ट पढ़े हुए हैं वो सब सब्जेक्ट इसमें देखने को मिलेंगे। टोटल आपके 200 क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। टोटल 200 क्वेश्चन में से आपका सिलेक्शन जो रहेगा वो 140-50 के लगभग आपका सिलेक्शन होने वाला है। क्योंकि वैकेंसीज तो ज़्यादा हैं पर पेपर का लेवल भी यहाँ पर डिसाइड करता है कि आपका कट ऑफ क्या रहने वाला है। लगभग 140 से 150 यदि आपका स्कोर आता है जनरल कैटेगरी के अंतर्गत तो आप यहाँ पर सेफ माने जाएंगे और 130 120 तक आपका जो कैटेगरीज वाले हैं एस सी एस टी और भी बहुत सारे जो हैं उनके लिए यहाँ पर 120 तक भी आपका सिलेक्शन हो सकता है, है ना। तो ये थोड़ा सा पेपर का कट ऑफ अभी आप अभी से इसको प्रेडिक्ट करना मुश्किल है, पर इतना आप लेके चले कि हमारी जो तैयारी है वो इस हिसाब से ही हमें रखनी है कि 140 150 के लगभग हमें लेके आना ही है। ये जो आपकी वैकेंसीज हैं वो आप ये मान के चलिए कि अब ये लास्ट वैकेंसीज हैं। धीरे धीरे आपके हर एक डिपार्टमेंट जो हैं वो प्राइवेटाइज हो रहे हैं। बहुत सारी अच्छी वैकेंसीज आपके लिए मौका मिल रहा है, तो इसको आपकी पूरी जितनी आपकी शिद्दत है पूरा इसमें लगा दीजिए। पूरी आपकी प्रयास इसीलिए होना चाहिए कि हमें इस एग्ज़ाम में सिलेक्ट होना ही है, क्योंकि इतनी वैकेंसीज अब आपको कभी नहीं देखने को मिलेंगी। जैसा आपको पता है मैंने व्यापम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस किए हुए थे। पुरानी वीडियो आप देख सकते हैं जिसमें पैटर्न्स और मैंने बहुत सारी इसमें चीज़ें दिखाई हुई हैं। उन वीडियो को आप देखेंगे तो आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे कि आपका क्वेश्चन का लेवल क्या था। जैसा बहुत बार मैंने पेपर इसके एमपीवी के भी क्वालिफाई किए हुए हैं और जब इनके पेपर पैटर्न को देखते थे आप, तो जब एमपी ऑनलाइन के थ्रू जो पेपर होता था वो दो घंटे का होता था हमारा, और उसमें पेपर का लेवल जो होता था वो ठीक रहता था, जिससे कि हमें जो है टाइम यहाँ पर कम पड़ जाता था। किसमें, एमपी ऑनलाइन के लिए उसमें बात कर रहा हूँ मैं अब। लेकिन चूंकि आपका vyapam Sub Engineer के थ्रू जब ये आपका पेपर होने वाला है तो इसमें आपका जो ड्यूरेशन होने वाली है वो थ्री आवर रहने वाली है। तीन घंटे इस एग्ज़ाम के लिए काफ़ी रहने वाला है। मतलब आप इसमें टाइम की ना सोचें कि आपको टाइम कम पड़ जाएगा, टाइम आपको सफिशियंट रहेगा। आपके लिए तीन घंटे में आपका कुछ टाइम बच भी जाएगा जब आप इस पेपर को दे रहे होंगे, क्योंकि टेक्निकल जो पोर्शन है उसमें आप जब लेवल देखेंगे, यदि आप चाहते हैं कि मैं फिर से एक अच्छा वीडियो बनाऊं उसमें पेपर को डिस्कस करूं सभी प्रीवियस ईयर के, तो आप कमेंट छोड़ सकते हैं। उस कमेंट में आपके कमेंट के आधार पर मैं प्रीवियस ईयर के सीरीज़ भी चालू कर सकता हूं, जिसमें हर एक दिन आप कुछ ना कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस कर देंगे।
और जैसा आप देख रहे हैं, मैंने previous paper को देखा है दो, 2018 में जो वैकेंसीज आई थी उसके अंतर्गत जब मैंने सभी सब्जेक्ट का एनालिसिस किया तो उसमें machine, power system, material utilization, measurement, network, microprocessor, EMT और power electronics, control system, electronics, यहाँ जो इस टाइप से जो सभी सब्जेक्ट मैंने यहाँ पर दिखाए हुए हैं, इनसे क्या नंबर ऑफ क्वेश्चन रहे हैं उनको मैंने यहाँ पर दिखाया हुआ है। जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मशीन का वेटेज अच्छा था, लगभग 20 क्वेश्चन इसमें देखने को मिले थे, चाहे वो हमारे डीसी मशीन हो, ट्रांसफार्मर हो और इंडक्शन मशीन और सिंक्रोनस जनरेटर, यहाँ सभी से लगभग लगभग दो दो तीन तीन चार चार क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं। पावर सिस्टम, पीएलसी और स्काडा से भी कुछ क्वेश्चन इसमें यहाँ पर थे। तो दोस्तों जो यूपीपीसीएल का पेपर दिए होंगे वहाँ से जो पीएलसी की तैयारी करके रखे होंगे उन क्वेश्चनों को भी यहाँ पर तैयार करके रखे हैं, क्योंकि 2018 में चार पांच क्वेश्चन आपको ऐसे देखने को मिले थे जो पीएलसी से थे, स्काडा से भी कुछ क्वेश्चन वहाँ पर देखने को मिले थे। बाकी जो हमारे नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन होते हैं उस टाइप के क्वेश्चन वहाँ पर थे। आपको न्यूमेरिकल पोर्शन यहाँ पर कम देखने को मिलेगा, उतना नहीं देखने को मिलेगा। दस, बीस से बीस क्वेश्चन लगभग आप लेके चलें जिनमें थोड़ा सा न्यूमेरिकल बेस्ड होगा, अदरवाइज आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मटेरियल भी यहाँ पर देखने को मिला था, लगभग नौ क्वेश्चन उसमें ऐसे थे जो मटेरियल बेस्ड थे, उनकी प्रॉपर्टीज के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिले थे। यूटिलाइजेशन यहाँ पर आप यहाँ पर निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले जो एलिमिनेशन है उसके काफ़ी सारे क्वेश्चन इसमें थे, और दूसरा जो था वेल्डिंग, वेल्डिंग के बहुत सारे क्वेश्चन थे। तो हीटिंग और वेल्डिंग और एलिमिनेशन के, हीटिंग वेल्डिंग के तो वीडियो मैंने बनाया भी हुआ है, उससे आप देख सकते हैं। जो बेसिक टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो उस वीडियो से आपके कवर हो जाएंगे, है ना। तो वेल्डिंग के क्वेश्चन के लिए आप वो वाली हमारी इसमें वीडियो देख सकते हैं। एलिमिनेशन के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन का एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है पहले एलिमिनेशन का, जिसमें से मोस्टली क्वेश्चन आ जाते हैं आपके जब भी आप कोई पेपर देंगे तो जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होंगे वो उसी सेवेंटी फाइव में से आपको देखने को मिल जाएंगे अधिकांश। तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं जहाँ से एलिमिनेशन और वेल्डिंग आपको कवर हो जाएगा आपका, है ना। तो आप इस चैनल पे बहुत सारे पेपर जो पुराने वाले हैं उनको देख सकते हैं। मैंने कई स्टेट जेई के पेपर, डीएमआरसी, एलएमआरसी, है ना, और एमपीबी के पेपर, डीडीए, है ना, बहुत सारे पेपर इसमें आपके डीएफसीसीआईएल के पेपर, एलएमआरसी जेई, वो सब पेपर उसमें दिए हुए हैं, उन पेपर को भी आप सॉल्व करिए। इसके न्यूमेरिकल जो पोर्शन रहता है वो उतना डिफिकल्ट नहीं आएगा, इसलिए आप चूँकि आपका जो पेपर है वो 6 जून को रहने वाला है, 6 जून के लिए आप ज़्यादा समय ना लेके चलेगी, 6 जून आपका काफ़ी दूर है, लगभग आपको दो महीने ही आपके पास है। उन दो महीने में आपको ज़्यादा सब्जेक्ट वाइज आप आप सोचा कि हम बुक पढ़ने लग जाएं या कुछ ज़्यादा डेप्थ में इसका नॉलेज ले लें, तो इतना नहीं आपको अंदर जाना है उसमें। हाँ, इतनी प्रिपरेशन आप इसको करके रखिए कि आपको नॉन टेक पोर्शन भी इसमें देखना है। तो आपकी टेक्निकल पोर्शन तो जितना इम्पोर्टेंट है ही, उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो रहने वाला है वो आपका नॉन टेक पोर्शन रहने वाला है। इसमें सिलेक्शन उन्हीं का होगा जो नॉन टेक पोर्शन जिनका स्ट्रांग होगा। पहले भी मैं आपको जब व्यापम की जो मैंने एक इससे पहले जो वीडियो डाली थी उसमें पहले भी बताया था कि तीन हज़ार अप्रॉक्स के लगभग वैकेंसीज रहने वाली हैं, और जो नोटिफिकेशन भी आया उसमें भी यही बात देखने को मिली, लगभग चौंतीस सौ वैकेंसीज जो थी। तो इनमें जो सिलेक्शन होगा वो नॉन टेक वालों का ही होगा, जिनका नॉन टेक ज़्यादा स्ट्रांग होगा। मेजरमेंट की हम बात करें तो मेजरमेंट में आपकी ब्रिज वगैरह से और अमीटर वोल्टमीटर से रिलेटेड क्वेश्चन थे और नौ क्वेश्चन यहाँ से आए हुए थे। नेटवर्क एनालिसिस की बात करें तो यहाँ पर तेरह क्वेश्चन उसमें previous year paper में आपकी जो दो हज़ार अठारह में हुआ था उसमें थे। माइक्रो प्रोसेसर में दो क्वेश्चन, यानी आप इसको भी छोड़ नहीं सकते कि आप माइक्रो प्रोसेसर भी छोड़ के चले जाएं। ईएमटी में आपका एक क्वेश्चन और पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में पांच क्वेश्चन देखने को मिले थे। कंट्रोल सिस्टम से एक फीडबैक से रिलेटेड क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन देखने को मिला था और इलेक्ट्रॉनिक के सात क्वेश्चन थे। तो आप ऐसा ना सोच सोच के चलें कि केवल मशीन पावर सिस्टम और नेटवर्क एनालिसिस ज़्यादा पोर्शन था, क्योंकि ये मेजर सब्जेक्ट हैं, इनसे कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं कि जो देखने को मिल ही जाते हैं हर एक पेपर में, और जो कम क्वेश्चन जिससे आए हैं उन पर भी आपको फोकस करना है। हाँ, इतना ज़्यादा डेप्थ में ना जाएं इन सब्जेक्ट पर, पर इनको छोड़ के भी ना जाएं आप, क्योंकि इनको तैयार करके ही आप 10-15 नंबर जो होगा आपका उसका एडवांटेज आप ले पाएंगे। और चूंकि आपको पता है कि सिलेक्शन आजकल एक नंबर से भी रह जाते हैं, तो ये सब तैयारी जो रखें आप इस पेपर के हिसाब से, इस एनालिसिस के बेस पर रख सकते हैं कि आपको कौन से सब्जेक्ट में कितना यहाँ पर टाइम देना है। और मैं आपसे यही बोलूँगा कि व्यापम के जो क्वेश्चन होते हैं वो आप डिप्लोमा लेवल के ही देखने को मिलेंगे आपको, इसलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको कहीं से भी मिलते हों वो उन सब पेपर को डिस्कस कर लीजिए। आपके पास यदि व्यापम के प्रीवियस ईयर के पेपर नहीं हो तो मेरे से ले सकते हैं, आप कमेंट डाल दीजिए, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जब बनाऊंगा उसमें डिस्क्रिप्शन में दो तीन पेपर जो प्रीवियस ईयर के होंगे उनको मैं उसमें लिंक में डाल दूंगा, जैसे कि आपको वो सब पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। आप टेक्निकल नॉन टेक पोर्शन वहाँ से भी देख सकते हैं कि किस लेवल का आया था। यहाँ पर कुछ लोगों को डाउट होगा कि हम अदर स्टेट वाले जैसे कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और भी जो ज़्यादातर एमपी के नज़दीकी राज्य हैं वो लोग भी यहाँ पर इच्छुक रहेंगे। और चूँकि वैकेंसीज इतनी सारी हैं और कई सारे चैनल ने इसको प्रमोट भी किया है अदर स्टेट वालों में, तो वहाँ से आप देखेंगे कि आपको फॉर्म भी यहाँ पर ज़्यादा डलने वाले हैं। पहले तो क्या था कि 25 साल तक यहाँ पर एक एज क्राइटेरिया रखा हुआ था, बाद में फिर इसको राज्य सरकार ने हटा दिया। 25 साल तक ही अदर स्टेट वाले इसमें फॉर्म फिल कर सकते थे, लेकिन अब शायद एज में रिस्ट्रिक्शन हटा दिया है अदर स्टेट वालों के लिए। तो अब यहाँ आप चूँकि एक और क्वेश्चन है कि पंजीकरण वाला जो एक डिटेल मांगी गई है कि एमपी सरकार का रोजगार पंजीयन होना चाहिए, तो वो कोई भी स्टेट का हो वो व्यक्ति वहाँ से बना सकता है, उसकी साइट से जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, बना सकते हैं, उसमें कोई इजीली प्रोसेस है, कोई ज़्यादा डिफिकल्टीज फेस नहीं होगी। तो आप पंजीकरण करा सकते हैं। अब वो एज जो 25 वाली थी वो हटा दी गई है, तो आप ज़्यादा एज की भी हैं तो भी इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो कंपटीशन भी आपको तगड़ा देखने को मिलेगा। आप वैकेंसीज पर फोकस ना करें, आप अपनी तैयारी उसी हिसाब से जारी रखें। आप नॉन टेक पोर्शन पर अपन देख लेते हैं कि नॉन टेक पोर्शन कितना था। यहाँ आप देख रहे होंगे कि नॉन टेक पोर्शन को यहाँ पर दिखाया गया है। यहाँ आप देखेंगे कि नॉन टेक पोर्शन में आपके सेवन सब्जेक्ट आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। उन सेवन सब्जेक्ट में आप देखेंगे कि जनरल नॉलेज है आपका, हिंदी है, जनरल इंग्लिश है और मैथ है, रीजनिंग है, साइंस है और कंप्यूटर है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इन सभी में पंद्रह पंद्रह नंबर आपको जनरल नॉलेज और हिंदी में देखने को मिलेगा और बाकी सभी सब्जेक्ट हैं उनमें चौदह नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इनका जो लेवल रहेगा वो दोस्तों जो vyapam पेपर कराता है, जैसे कि जितनी भी इसने रिक्रूटमेंट किए होंगे उनके सभी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन या तो आप वो सॉल्व कर लीजिए, ये या, या आपको यहाँ पर सबसे अच्छा जो सॉल्यूशन मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ वो है कि आप इनका एक प्रीवियस ईयर का बंच आता है पुणेकर या और भी बहुत सारे पब्लिकेशन यहाँ इसके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है उनका बंच निकालता है, जिसमें आपको हिंदी के बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, इंग्लिश के क्वेश्चन मिल जाएंगे और उन क्वेश्चनों को आप सॉल्व करके जाएंगे तो उसी टाइप के क्वेश्चन आपको वहाँ पर पेपर में देखने को मिलेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन तो रिपीट भी हो जाते हैं, जो उनके ऑप्शन से होते हैं उनसे क्वेश्चन बन के आ जाते हैं। तो ऐसे पोर्शन को आपको तैयार करने के लिए आप इनके प्रीवियस ईयर से सबसे अच्छे पहले इनको समझ लीजिए कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद इनको स्पीडली आप इनको कवर कीजिए, क्योंकि नॉन टेक पोर्शन भी आपको यहाँ पर देखना है और इस पर भी फोकस ज़्यादा रखना है टेक्निकल पोर्शन के साथ साथ। तो ये तो था आपका नॉन टेक पोर्शन और हम लोगों ने टेक्निकल पोर्शन के बारे में डिस्कस कर लिया है। आने वाले वीडियो में भी हम लोग बहुत सारे आ, कैसे तैयारी और करें, इसमें सब्जेक्ट वाइज क्या क्या चीज़ों को पढ़ना है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को आप यदि डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट भी कर सकते हैं, मैं उनकी सीरीज चालू कर दूंगा और जिसमें कि आपको डेली कुछ ना कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे, जिससे कि आपको एग्ज़ाम में थोड़ा सा आसानी होगी। और आज की वीडियो में इतना ही, और आज का ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.